हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को। साहिबगंज में तेजी से फैल रहा लंपी वायरस, कई मवेशी बीमार, जांच के लिए बाहर भेजे गए सैंपल। साहिबगंज में लंपी वायरस तेजी से फैल रहा है। जिले के हर प्रखंड में लंपी वायरस के मामले सामने आ रहे हैं। बताया जा रहा है कि शुरुआत में बोरियों में गाय के शरीर पर चेचक टाइप का लक्षण देखने को मिला था। इसके बाद विभाग ने 75 से अधिक मवेशियों का इलाज किया। इसमें 3 मवेशी की मौत हो चुकी है। बरहड़वा प्रखंड के पुरलिया गाँव में बकरी में लक्षण देखने को मिला। अब सदर प्रखंड में मवेशी का गढ़ कहे जाने वाला क्षेत्र में लंपी वायरस का लक्षण देखने को मिलने लगा है। वहीं तेजी से पांव पसार रहे इस वायरस को लेकर विभाग अलर्ट हो गया है। विभाग ने 5 मवेशी का सीरम लेकर जांच के लिए रांची भेज दिया है। रांची से भोपाल जांच के लिए भेजा जाएगा। हालांकि विभाग इसे लंपी लक्षण मानकर उपचार कर रहा है। Dungri upchunav, कई होटलों में छापेमारी, सांसद आदित्य साहू का कमरा भी खंगाला। डुमरी उपचुनाव को देखते हुए चुनाव आयोग के निर्देशानुसार शनिवार देर रात डुमरी प्रखंड के कई नामी ग्रामीण होटलों में छापेमारी की गई, जिसमें इसरी बाजार स्थित त्रिशा होटल सहित कई होटल शामिल हैं। बताया जाता है कि प्रशासन को यह भनक लगी थी कि डुमरी और इसरी बाजार के कई होटलों में रुके नेताओं की ओर से पैसों की बंदरबाट और चुनाव को प्रभावित करने की साजिश रची जा रही है। प्रशासनिक टीम और छापेमार दलों की ओर से देर रात छापेमारी अभियान चलाया गया। हालांकि इस अभियान में प्रशासन को कोई सकारात्मक परिणाम नहीं मिला, अर्थात जिन होटलों में छापेमारी की गई थी उन होटलों में नगद राशि नहीं मिली। इधर छापेमारी की कार्रवाई से बीजेपी और आजसू के नेताओं में प्रशासन के प्रति गुस्सा व्याप्त है और राज्य सरकार पर भी इन पार्टी के नेताओं की ओर से कई आरोप लगाए जा रहे हैं। हालांकि प्रशासन की ओर से समझाने पर फिलहाल मामला शांत है। झामुमो की लड़ाई हमेशा पूंजीपतियों से रहा, मान सम्मान के लिए कभी नहीं किया समझौता। हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि दिशोम गुरु शिबू सोरेन की संघर्ष की बदौलत झारखंड राज्य मिला है। यहाँ की संस्कृति और अस्मिता को बचाने के लिए दिशोम गुरु हमेशा से संघर्षरत रहे हैं। झारखंडियों की लड़ाई हमेशा पूंजीपतियों से रहा है, मान सम्मान के लिए कभी अपनी ईमान को समझौता नहीं करेंगे। कहे कि भूख से मरना पसंद करेंगे लेकिन भीख मांगना पसंद नहीं करेंगे। विरोधी पैसों के बदौलत चुनाव लड़ते हैं और वोट खरीदकर चुनाव जीतने के बाद पूंजीपतियों को बेच देते हैं। डुमरी विधानसभा क्षेत्र के उग्रवाद प्रभावित ऊपरघाट अंतर्गत पोखरिया पंचायत के फुटबॉल मैदान डेगागढ़ा में रविवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चुनावी सभा को संबोधित किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य में 80% जनता राशन कार्ड पर निर्भर है, लेकिन पूर्व की सरकार ने 11 लाख राशन कार्ड जो है डिलीवर किया था। हमारी सरकार बनते ही 20 लाख अतिरिक्त राशन कार्ड लाभुकों को दिया है। कहा है कि विरोधी इस उपचुनाव में घर घर घुसकर आम लोगों को दिग्भ्रमित कर रहे हैं।
झारखंड में रक्षाबंधन पर हल्की बारिश के आसार। रक्षाबंधन का त्यौहार इस बार 31 अगस्त को मनाया जाएगा। मौसम विभाग की माने तो उस दिन राज्य में हल्की बारिश के आसार हैं। हालांकि मौसम विभाग ने अगले एक सप्ताह तक के लिए मौसम विभाग ने बारिश को लेकर कोई चेतावनी जारी नहीं की है। फिर भी जो है मौसम विभाग ने जो अपडेट जारी किया है उसके मुताबिक राज्य के मध्यम भागों जैसे कि रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़, इसके अलावा दक्षिणी भागों में पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा और सरायकेला खरसावां में कहीं कहीं आज जो हल्की तो कहीं कहीं छिटपुट बारिश हो सकती है। हालांकि अगले एक सप्ताह तक मौसम विभाग ने कोई भी जिलों में भारी बारिश की चेतावनी जारी नहीं की है, लेकिन इस दौरान कहीं कहीं छिटपुट बारिश तो कहीं हल्की बारिश दर्ज की जा सकती है। वहीं रक्षाबंधन का जिस दिन त्यौहार यानी कि 31 अगस्त को है, उस दिन भी कई क्षेत्रों में छिटपुट बारिश दर्ज की जा सकती है। यह चुनाव डुमरी की जनता लड़ रही है, इसका परिणाम राज्य को नई दिशा देगा। सुदेश महतो। Dungri upchunav के दौरान रविवार को आजसू के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश महतो ने नावाडीह ऊपरी घाट की नौ पंचायतों में जनसभा को संबोधित किया। पोखरिया में आयोजित पहली जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि यह चुनाव 2024 की पटकथा लिखने का काम करेगा। यह कोई साधारण चुनाव नहीं है, यह चुनाव डुमरी की जनता लड़ रही है, इसका परिणाम राज्य को नई दिशा देगा। डुमरी की जनता का निर्णय राज्य की जनता को सरकार के चार साल के कुशासन से मुक्ति दिलाने में सहायक साबित होगा। उन्होंने कहा है कि डुमरी के लगभग तीन लाख मतदाता राज्य के साढ़े तीन करोड़ मतदाताओं के उद्धारक बने या दायित्व भी डुमरी के मतदाताओं के ऊपर ही है। मुख्यमंत्री के चुनाव प्रचार पर सुदेश महतो ने कहा है, मुख्यमंत्री हेलीकॉप्टर से उतरकर सड़क मार्ग से प्रचार का साहस नहीं दिखा पा रहे हैं। अगर वह सड़क मार्ग से प्रचार करते तो उनके चार साल के कार्यकाल और डुमरी के 19 साल के जेएमएम के शासन का चेहरा उन्हें यहां की सड़क पर दिख जाता। सरायकेला में दो वाहनों की भिड़ंत के बाद लगी आग, दो जिंदा जले, घंटों आवागमन रहा बाधित। सरायकेला जिला स्थित चांडिल थाना क्षेत्र में भादोड़ी के पास शनिवार की देर रात करीब ढाई बजे चेचिस और ट्रेलर में जबरदस्त टक्कर हो गई। इसके बाद दोनों वाहनों में आग लग गई। आग से झुलसने से एक चालक की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि ट्रेलर का चालक गंभीर रूप से घायल हो गया। मृतक और गंभीर रूप से घायल चालक की पहचान नहीं हो सकी है। जानकारी के अनुसार एनएच तैंतीस पर भादुड़ी के पास सड़क की दूसरी ओर से एक चेचिस जमशेदपुर से रांची की ओर जा रही थी। इसी दौरान ट्रेलर रांची की ओर से जमशेदपुर की ओर जा रहा था। इसी दौरान दोनों वाहनों में आमने सामने की टक्कर हो गई। टक्कर के बाद दोनों गाड़ियों में आग लग गई। आग इतनी भयानक थी कि आग में जलकर एक चालक की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि ट्रेलर चालक झुलसकर गंभीर रूप से घायल हो गया। दुर्घटना की जानकारी मिलते ही चांडिल थाना प्रभारी दिनेश ठाकुर पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे। दुर्घटना के बाद एक वाहन सड़क के दूसरी ओर चला गया था। आग लगने से दोनों वाहन जलकर खाक हो गया।
चारा घोटाला मामले में फैसला आज। डोरंडा कोषागार से 36 करोड़ उनसठ लाख रुपए की हुई थी अवैध निकासी, 27 साल चली सुनवाई। संयुक्त बिहार के दौरान हुई बहुचर्चित चारा घोटाले मामले में आज फैसला आएगा। यह मामला डोरंडा कोषागार से जुड़ा हुआ है। यहां से वर्ष 1990 से उन्नीस सौ पंचानवे के दौरान अवैध तरीके से 36 करोड़ उनसठ लाख रुपए की निकासी हुई थी। इसी को लेकर आरसी अड़तालीस ए छियानवे केस दर्ज किया गया था। इसी मामले में सीबीआई की विशेष अदालत न्यायाधीश विशाल श्रीवास्तव की अदालत में दोनों ओर से बहस पूरी हो गई। सुनवाई पूरी होने के बाद अदालत ने फैसला सुरक्षित रख लिया है। अब आज फैसला सुनाया जाएगा। डोरंडा कोषागार मामले में 27 साल चली सुनवाई के दौरान सीबीआई के विशेष लोक अभियोजक रविशंकर ने इस मामले में कुल 616 गवाहों का बयान दर्ज करा है। हजारीबाग के चमेली झरने से मिले तीन शवों की हुई पहचान, मां अब भी लापता। हजारीबाग जिले के रांची पटना मार्ग से सटे इचाक पदमा सीमा क्षेत्र स्थित चमेली झरने से मिले तीन शवों की पहचान पुलिस ने कर ली है। एसपी चौथे मनोज रतन ने बताया कि चमेली झरने से बरामद किए गए तीनों शव बरही थाना क्षेत्र के करसो गांव निवासी सुनील कुमार के पुत्र एवं पुत्री की है। मृतकों में कर्ण कुमार बारह वर्षीय, पुत्री रिया कुमारी दस वर्षीय और पुत्र आयुष कुमार सात वर्षीय शामिल हैं। एसपी के मुताबिक मृतक बच्चों की माता कुंती देवी, पति सुनील कुमार 21 अगस्त को अपने तीनों बच्चों के साथ अपने मायके बरही स्थित करसों से अपनी बहन के घर पदमा ओपी अंतर्गत तिलिर कर्मा के लिए निकली थी। इसके बाद चमेली झरना से तीन बच्चों का शव मिला। वहीं मां कुंती देवी का अब तक कोई पता नहीं चला है। हजारीबाग पुलिस पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रही है। चतरा में बदलाव संकल्प महासभा में जयराम महतो ने भरी हुंकार। झारखंड भाषा खतियानी संघर्ष समिति के केंद्रीय अध्यक्ष जयराम महतो ने बाबा घाट मैदान में रविवार को बदलाव संकल्प महासभा में हुंकार भरा। कहा कि बाहरी और भीतरी की नहीं बल्कि यह लड़ाई अपने अधिकार की है। यही धरती 2024 चुनाव का उलगुलान करने जा रही है। झारखंड हमारा है और हमें हमारा अधिकार मिलना चाहिए। सैकड़ों की संख्या में जो भीड़ भाषण सुनने के लिए पहुंची है, यह भाड़े की भीड़ नहीं है, यह दर्द और अपमान की भीड़ है। इन लोगों ने बिखरता हुआ परिवार देखा है और बिखरता हुआ समाज देखा है। किसी नेता ने नहीं बुलाया है बल्कि यह भीड़ खुद ब खुद इकट्ठा हुई है। यहाँ की धरती से उलगुलान होने जा रहा है। उन्होंने कहा कि यह लड़ाई माटी की है और उसे बचाना होगा। अपने जमीन को बचाकर ही आगे की लड़ाई लड़ सकते हैं। जमीन पुरखों की है और पहचान भी है। कहा है कि बाहरी सांसद झारखंड में ना चलतो इस परिपाटी को अब समाप्त करने की जरूरत है। 2024 के चुनाव में बदलाव लाने की बात भी कही है। कहा है कि राज्य अलग राज्य का निर्माण विकास के लिए हुआ था, स्थानीय लोगों के लिए हुआ था, लेकिन आज यहाँ राज्य बेरोजगार और मजदूरों के लिए जाना जा रहा है।
मानव तस्करी की शिकार साहिबगंज की नौ बालिकाओं को दिल्ली से कराया गया मुक्त। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के सार्थक प्रयास से लगातार मानव तस्करी के शिकार बालक बालिकाओं को मुक्त कराकर उनके घरों में पुनर्वास किया जा रहा है। इसी कड़ी में मानव तस्करी की शिकार झारखंड के साहिबगंज जिले की नौ बालिकाओं को दिल्ली से मुक्त कराया गया है। मानव तस्करी पर झारखंड सरकार तथा महिला एवं बाल विकास विभाग काफी संवेदनशील है। यही कारण है कि दिल्ली में एकीकृत पुनर्वास संसाधन केंद्र चलाया जा रहा है, जिसके तहत मानव तस्करी के शिकार बच्चे एवं बच्चियों को मुक्त कराकर उनके जिलों में पुनर्वास किया जाता है। इसका टोल फ्री नंबर है वन जीरो फाइव एट टू है, जो 24 घंटे कार्य करती है। संथाल बिल्डर्स विवाद, झामुमो ने बिल्डिंग की तस्वीर दिखाकर बाबूलाल से पूछा, ये किसका है? झामुमो के भाजपा प्रदेश अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी पर दूसरा बड़ा हमला कर दिया है। झामुमो ने एक मकान का फोटो मीडिया में जारी करते हुए भाजपा नेता मरांडी से सवाल पूछा है कि वह बताने की तकलीफ करे कि इस मकान के वे मालिक रहे हैं या किराएदार। रविवार को झामुमो के केंद्रीय महासचिव और प्रवक्ता सुप्रीमो भट्टाचार्य ने पार्टी कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में मकान और जो है मुख्य द्वार का फोटो जारी किया है। कहा है कि बाबूलाल मरांडी पूछ रहे थे कि अभी या कंपनी है या नहीं। दूसरी ओर जो है मरांडी के छोटे भाई रमिया मरांडी और सुनील तिवारी की पत्नी नीलिमा तिवारी इसके वर्तमान में निदेशक है या नहीं। इस बाबत झामुमो बाबूलाल मरांडी से सवाल पूछता है कि अभी भले ना हो मगर वे अब बताएं कि ये लोग Santhal Pargana builders limit private limited company जो 2005 में बनाई गई थी के निदेशक थे या नहीं, बाबूलाल ने पूछा है। चक्रधरपुर में टाउन काली मंदिर में गंदगी फेंक कर माहौल को खराब करने की कोशिश, सीसीटीवी में कैद हुई घटना। शहर के ऐतिहासिक टाउन काली मंदिर में अज्ञात द्वारा रात के अंधेरे में मंदिर परिसर में गंदगी फैलाने का मामला प्रकाश में आया है। इस मामले को लेकर मंदिर प्रबंधक समिति ने चक्रधरपुर थाना में शिकायत कर आरोपी पर सख्त कानूनी कार्रवाई करने की मांग की है। जानकारी मिली है कि मंदिर परिसर में बंद गेट के बाहर से प्लास्टिक के थैले में गंदगी भरकर अज्ञात मंदिर परिसर में गेट के ऊपर से फेंक कर मंदिर को गंदा करने का काम किया गया है। समिति के पास सीसीटीवी फुटेज भी है, जिसमें मंदिर के अंदर गंदगी फेंकी गई है। इसके अलावा एक महिला की भी तस्वीर सीसीटीवी फुटेज में सामने आई है, जो मंदिर के गेट पर प्लास्टिक के बोतल के अंदर भरे एक तरल पदार्थ को चोरी छिपे गेट में डालते हुए नजर आ रही है। हालांकि इधर पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। चाईबासा में पुलिस ने नक्सली कैंप किया ध्वस्त, राशन सामग्री सहित अन्य सामान बरामद। पश्चिमी सिंहभूम जिला पुलिस को नक्सलियों के खिलाफ चल रही अभियान में रविवार को एक और सफलता मिली है। पुलिस ने नक्सली कैंप ध्वस्त कर राशन सामग्री और अन्य सामान बरामद किया है। हालांकि पुलिस को देखकर नक्सली पहले ही कैंप छोड़कर फरार हो गए। इस संबंध में पश्चिमी सिंहभूम जिला के एसपी आशुतोष शेखर ने बताया है कि पुलिस की जो है नक्सलियों के खिलाफ लगातार अभियान चलाया जा रहा है। पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के चमन उर्फ लंबू अमित मुंडा, सालुका कायत, प्रभात मुंडा उर्फ मुखिया अपने दस्ता के साथ चाईबासा, सरायकेला एवं खूंटी जिला के सीमावर्ती क्षेत्र में भ्रमणशील है। शनिवार को संयुक्त अभियान कराईकेला थाना अंतर्गत वनग्राम नवादा, उलीबेरा, सारूगोड़ा एवं जो है गीती उली के सीमावर्ती जंगल क्षेत्र में संचालित किया जा रहा है। अभियान के क्रम में रविवार को सुबह लगभग दस बज के पंद्रह मिनट पर कराईकेला थाना अंतर्गत वानग्राम उलीबेरा और जो है गीती उली जंगल के समीप पहाड़ी एवं जंगली क्षेत्र में प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के द्वारा उस क्षेत्र में बनाए हुए कैंप को सुरक्षा बलों ने ध्वस्त किया तथा जो है अग्रतर सर्च में निम्नलिखित सामान बरामद किया गया है। एसपी ने कहा है कि नक्सलियों के खिलाफ आगे भी कार्रवाई जारी रहेगी। हेमंत सोरेन मीडिया में भ्रामक जानकारी दिलाकर मुझे उनके भ्रष्टाचार की पोल खोलने से नहीं रोक सकते। बाबूलाल मरांडी। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने झामुमो की प्रेस वार्ता को लेकर मुख्यमंत्री पर प्रहार किया है। कहा है कि हेमंत सोरेन अपनी पार्टी के प्रवक्ता के माध्यम से मीडिया को भ्रामक जानकारी देकर उनके भ्रष्टाचार के खिलाफ जो है आवाज उठाने, उनकी लूट और जो है झूठ की पोल खोलने से नहीं रोक सकते। पहले की तरह वे आज फिर दोहरा रहे हैं कि राज्य में कहीं भी उनकी या किसी की भी कोई संदिग्ध जमीन, मकान, प्रॉपर्टी का राज्य सरकार को पता चलता है तो सबसे पहले उसे जब्त करे, दोषियों पर बिना देर किए कार्रवाई करे, फिर डंके की चोट पर मीडिया के सामने उजागर करे। कोडरमा व डोमचांच में सड़क सुरक्षा को लेकर चलाया गया सघन वाहन चेकिंग अभियान। सड़क सुरक्षा को लेकर अनुमंडल पदाधिकारी संदीप कुमार मीना के नेतृत्व में सघन वाहन चेकिंग अभियान चलाया गया। चेकिंग अभियान के दौरान बिना नंबर, बिना लाइसेंस, प्रेशर हॉर्न के साथ वाहन चलाने, वाहन में अतिरिक्त जो है स्थान निकाल देने, बिना माइनिंग चालान, बिना हेलमेट के दोपहिया वाहन चलाने की जांच की गई। वाहन चेकिंग अभियान कोडरमा और डोमचांच थाना समीप चलाया गया, जिसमें छह ट्रकों को जो कोडरमा में जब्त किया गया है और दो ट्रैक्टर को डोमचांच में जब्त किया गया है और एक ट्रक फर्जी चालान के साथ पकड़ा है। चेकिंग अभियान में कई वाहनों पर कार्रवाई हुई है और एक लाख चार हजार पाँच सौ रुपये जुर्माने की राशि वसूली गई है। धनबाद के झरिया में अज्ञात ने कार में लगाई आग, पुलिस कर रही है जांच। झरिया में शनिवार देर रात करीब 12 बजे अज्ञात बदमाश ने सुदामडी थाना क्षेत्र के पथरडी रिवर साइड निवासी कमलेश कुमार की कार संख्या जे एच दस बी एच अठारह बानवे में आग लगा दी। इस घटना को लेकर कमलेश कुमार ने बताया कि रात करीब 12 बजे उन्हें कुछ आवाज के साथ जलने की गंध आई और बाहर निकलने पर उन्होंने देखा कि कार के अगले हिस्से में आग लगी हुई है। इसके बाद किसी तरह उन्होंने आग को बुझाया और इसकी सूचना पुलिस को दी। पुलिस आरोपी की तलाश में जुट गई है। बिजली स्मार्ट मीटर से बेतहाशा बिल वृद्धि के खिलाफ हुई जन सुनवाई। केरल की तर्ज पर झारखंड में स्मार्ट मीटर को रोल आउट करने की मांग। राजधानी रांची में ट्रायल में लगे स्मार्ट मीटर से बेतहाशा बिल वृद्धि के खिलाफ स्मार्ट मीटर की थर्ड पार्टी से जांच कराने, पुराने ही मीटर को लगाने के लिए बिजली टैरिफ कम करने, 200 यूनिट बिजली निःशुल्क करने, बिजली कनेक्शन का रेट कम करने, बिजली से हुई मौत पर मुआवजा देने के लिए सजग जिम्मेदार नागरिकों, संगठन एवं बिजली उपभोक्ता पीड़ितों के साथ जो है रविवार को नागरिक संगठन रांची विद्युत उपभोक्ता मंच के द्वारा अंजुमन प्लाजा हॉल में जन सुनवाई हुई, जिसमें रांची के बिजली उपभोक्ता हिंदी पीढ़ी, लोअर बाजार, चुटिया, डोरंडा, हातमा, कोकर, पुंदा, कांटाटोली मेन रोड के शामिल थे। देहदान की मिसाल विश्व हिंदू परिषद के देवी प्रसाद शुक्ला की बॉडी से अब पढ़ाई करेंगे रिम्स के स्टूडेंट्स। विश्व हिंदू परिषद झारखंड के वरिष्ठ प्रांत उपाध्यक्ष चौरानवे वर्षीय देवी प्रसाद शुक्ला के निधन के बाद रविवार को उनकी इच्छा के अनुसार देहदान कर दिया गया है। रिम्स को देहदान कर पूरा शरीर सौंप दिया गया है। अब मेडिकल की पढ़ाई में छात्र इसका इस्तेमाल कर सकेंगे। एमबीबीएस प्रथम वर्ष के छात्रों को जो है शारीरिक संरचना की शिक्षा देने में इनके शरीर का उपयोग किया जाएगा। एनाटॉमी विभाग में छात्रों को शरीर का बाह्य आकृति और सूक्ष्मदर्शी अध्ययन कराया जाएगा। रिम्स में अब तक 50 लोगों ने देहदान का संकल्प लिया है। इनमें से सात देह रिम्स को मिल चुकी है। मन की बात कार्यक्रम में लोहरदगा के इस गांव की झलक पाकर खिल उठे ग्रामीणों के चेहरे। प्रधानमंत्री मन की बात कार्यक्रम को लेकर लोहरदगा जिले के कुड्डू प्रखंड के मसियातू गांव में खास तैयारी की गई थी। रविवार को मसियातू गांव के लिए खास दिन था, क्योंकि प्रधानमंत्री के इस कार्यक्रम में रविवार को इस गांव की झलक दिखाई जाने वाली थी। कार्यक्रम का सीधा प्रसारण एलईडी स्क्रीन पर किया जा रहा था, जिसे देखने बड़ी संख्या में लोग आए थे। वहां ग्रामीण बांस का सामान बनाते हैं। टीवी पर अपने गाँव की झलक पाने के लिए ग्रामीण काफी उत्साहित थे। हालांकि पीएम ने गांव को लेकर कुछ चर्चा नहीं की, ग्रामीण थोड़ा उदास हो गए, लेकिन एक बात को लेकर ग्रामीण खुश जरूर थे, क्योंकि रविवार के कार्यक्रम में उनके गांव की हल्की झलक दिखाई गई थी। हल्की झलक देखकर ही ग्रामीण बहुत खुश हो गए। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री के इतने बड़े कार्यक्रम में हमारे छोटे से गाँव की झलक दिखाई गई, यह हमारे लिए बहुत है। हेमंत सरकार में भ्रष्टाचार चरम पर, अफसर कहते हैं हर महीना रिचार्ज कराना पड़ता है। बाबूलाल मरांडी। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने अपनी संकल्प यात्रा के द्वितीय चरण में जामताड़ा की जनसभा के साथ संथाल परगना के 18 विधानसभा क्षेत्र की जनसभा को संबोधित किया। मरांडी ने बारिश के बीच जनसभाओं में हजारों की संख्या में शामिल होकर उनकी बातों को सुनने के लिए संथाल परगना की जनता का आभार प्रकट किया। उन्होंने कहा कि जनता के स्नेह और समर्थन से संकल्प यात्रा अब जन संकल्प यात्रा में बदल गई है। मरांडी ने कहा है कि झारखंड राज्य भाजपा जो है नीत अटल सरकार की देन है। भाजपा राज्य गठन से लेकर राज्य के सर्वांगीण विकास के लिए समर्पित है, लेकिन अलग राज्य की लड़ाई का ढिंढोरा पीटने वाले झामुमो, कांग्रेस और राजद के लोगों ने क्या किया, यह जनता जानती है।
रांची में श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव 6 व 7 सितंबर को अल्बर्ट एक्का चौक पर लटकाई गई दही हांडी। श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव समिति रांची के सान्निध्य में अल्बर्ट एक्का चौक मेन रोड कार्यक्रम स्थल पर 6 व 7 सितंबर को श्री कृष्ण जन्माष्टमी महोत्सव मनाया जाएगा। रविवार सुबह समिति के संरक्षक संजय सेठ व अध्यक्ष मुकेश काबरा सहित समिति के सदस्यों के नेतृत्व में जो जन्माष्टमी महोत्सव पर होने वाली दही हांडी फोटो प्रतियोगिता के लिए एक मटकी को सजाकर उसमें माखन भरकर हांडी को आयोजन स्थल पर लगाया गया। रंग बिरंगे फूलों की लड़ी से सजी यह हांडी 7 सितंबर तक लोगों के अवलोकन के लिए लगाई गई है। इस मौके पर संरक्षक संजय सेठ की अध्यक्षता में श्री राम मंदिर परिसर में समिति के सदस्यों के साथ बैठक भी हुई। रांची के बुट्टी मोड़ के पास कार व टर्बो में सीधी टक्कर। बुट्टी मोड़ के पास कार व टर्बो में सीधी टक्कर हो गई। इस कारण कुछ देर के लिए सड़क जाम की स्थिति उत्पन्न हो गई, लेकिन तत्काल मौके पर पहुंचकर पुलिस ने यातायात व्यवस्थित किया। इस हादसे में कार सवार घायल हो गए। देसी कट्टा के साथ युवक गिरफ्तार। रामगढ़ जिला के बड़गांव निवासी महेश रविदास के 23 वर्षीय पुत्र सिकंदर रविदास घाटो ओपी थाना क्षेत्र का बताया जाता है। बोकारो जिला के जागेश्वर विहार थाना प्रभारी संदीप कृष्णा ने बताया है कि कांड संख्या अठारह तेईस के तहत 27 अगस्त को धारा 25 एक बी ए छब्बीस आर्म्स एक्ट के तहत देसी कट्टा एवं एक मोबाइल फोन मिला है। साथ ही गांजे के कारोबार में इसकी संलिप्तता बताई जाती है। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर जागेश्वर विहार रेलवे स्टेशन के समीप से गिरफ्तार कर माननीय न्यायालय के समक्ष उपस्थित किया। गिरिडीह में लोहा चोर गिरोह सक्रिय, सुरक्षा गार्डों ने लोहा की एंगल लदी वाहन को किया जब्त, धंधेबाज फरार। गिरिडीह जिले के सीसीएल के कारखाना से रात के अंधेरे में लोहा चोरी करने वालों का गिरोह पिछले लंबे समय से सक्रिय है। हर दिन लोहा चोर रात के अंधेरे में कारखाना में सेंधमारी कर प्रवेश करते हैं और लाखों रुपए के कीमती लोहे की चोरी कर लेते हैं। इस गिरोह में कई बड़े बड़े लोग शामिल हैं जो सीसीएल के कारखाना बंद पड़े जो कोक प्लांट आदि स्थानों से लोहे की चोरी कर उसे विभिन्न फैक्ट्रियों में खपाने का काम करते हैं। बीती रात को सीसीएल के सुरक्षा विभाग की टीम ने ऐसे ही एक गिरोह के सदस्यों के मंसूबे पर पानी फेरने का काम किया है। बता दें कि शनिवार की रात करीब डेढ़ से दो बजे सीसीएल की सुरक्षा विभाग की टीम को संदेह हुआ कि कारखाना में लोहा चोर प्रवेश कर गए हैं। इसी के बाद आसपास मौजूद सभी सुरक्षा गार्ड एकत्रित हुए और लोहा चोर को पकड़ने के लिए छापेमारी अभियान शुरू किया। इधर जैसे ही इसकी भनक लोहा चोरी करने वाले सदस्यों को मिली तो सभी लोहा चोर मौके से फरार हो गए, जिसके बाद सुरक्षा गार्डों ने एक सेंट्रो कार को जब्त कर लिया। जब्त कार की तलाशी ली गई तो उसमें लोहे के कई एंगल लोड थे, जिसे लोहा चोर चोरी कर भागने की फिराक में थे।